लॉकडाउन के चलते पिछले काफ़ी दिनों से शोरूम तो बंद कर दिए गए हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आरटीओ कार्यालय में तमाम रजिस्ट्रेशन नए वाहनों के हो कैसे गए। दूसरी बात ये भी है कि जब पूरी तरह से शोरूम को बंद करने की इजाज़त है तो ऐसे में लोग शोरूम खोलकर गाड़ियां आखिर ले क्यों जा रहे हैं। सवाल दोनों हैं, लेकिन इसका जवाब अगर पूछा जाए तो परिवहन विभाग के अधिकारियों का कहना है कि जो वाहनों का रजिस्ट्रेशन हो रहा है उसमें चुनाव के पहले जो वाहन बिक गए थे और कर्मचारी चुनाव ड्यूटी में लग गए थे, ऐसे में वे वाहन लंबित रह गया था, उनका रजिस्ट्रेशन, उन वाहनों का रजिस्ट्रेशन हो रहा है। वहीं दूसरी तर्क उनका ये भी है कि शादियों में जिन लोगों ने गाड़ियां बुक कराई थी उन लोगों को गाड़ियां दी गई हैं। लेकिन साथ ही सवाल ये भी पैदा होता है कि नंबर अब तक जो गाड़ियों का चुनाव के पहले या फिर अभी तक लगभग 6000 के करीब नए वाहनों की संख्या पहुंच चुकी है जो कि आरटीओ कार्यालय में रजिस्टर्ड हुए हैं। ऐसे में आरटीओ कार्यालय के अधिकारियों की कार्यशैली पर भी सवाल उठ रहे हैं। साथ ही यहाँ पर सरकार ने जो लॉकडाउन लगाया है उसका भी कहीं न कहीं मजाक जरूर उड़ाया जा रहा है। बाकायदा देखिए, आप देख सकते हैं कि यहाँ से गाड़ियाँ जो है लोड की जा रही हैं और दूसरी जगह ले जा जा रही हैं। जाहिर सी बात है कि कहीं न कहीं लॉकडाउन का असर भी इन वाहन स्वामियों पर, जो शोरूम मालिक हैं, उन पर नहीं पड़ रहा है और लगातार गाड़ियों की सप्लाई भी की जा रही है। अखिल पांडे, ETV Bharat, लखनऊ।